हाय एवरीवन, सभी का वार्म वेलकम है Y T your English tutor पे। आज है संडे, एक स्पेशल एक्सरसाइज करने वाले हैं, अपनी Writing skills पे काम करेंगे इंग्लिश के अंदर। और इसके लिए आपके सामने खुला हुआ है टाइम्स ऑफ इंडिया का, सॉरी राजस्थान पत्रिका का ये आर्टिकल, टैक्स बढ़ाना तंबाकू की खपत घटाने का प्रभावी तरीका। अब देखो, इस आर्टिकल को अपने हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, अपनी Writing skills के ऊपर काम करेंगे। और Writing skills आपकी ट्रांसलेशन एबिलिटी का ही दूसरा नाम है। आपको एक ऐसे लिखना है इंडिया की फ्रीडम स्ट्रगल पे। अगर उस ऐसे के ऊपर आपके दिमाग में इंफॉर्मेशन है हिंदी में, पंजाबी में, गुजराती में, और अगर इंग्लिश में आप उसको ट्रांसलेट कर लेते हैं ऑन पेपर, यही तो ऐसे लिखने की कला है, यही तो Writing skills है। इसलिए जितना हो सके हिंदी वाले सेंटेंसेस को इंग्लिश में लिखने की कोशिश करो, राइटिंग को आप इंप्रूव करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आर्टिकल को हमने ले लिया है ऊपर हिंदी में, नीचे आपको मिलेगा एसएमएस वाली हिंदी में, जो लोग हिंदी नहीं पढ़ सकते हैं साइड में इसका ट्रांसलेशन हमें करना है। फर्स्ट सेंटेंस है, भारत में हर साल लगभग तेरह लाख लोग तंबाकू उत्पादों के सेवन से होने वाले कैंसर, हृदय रोग और दूसरे रोगों की वजह से जान गंवाते हैं और लाखों लोग तंबाकू से होने वाली बीमारियों के इलाज के खर्च की वजह से गरीबी रेखा से नीचे चले जाते हैं। अब देखो, इस सेंटेंस को इंग्लिश में लिखने का एक सीधा सा तरीका है, ढूंढ लो पहले कि कौन सा काम किसने किया है या किसकी वजह से कौन सा काम हुआ है। अगर इस सेंटेंस को आप ज़्यादा दिमाग ना लगाओ, मैं आपसे सिर्फ इतना पूछूं कि भाई किसने क्या काम किया है, तो आपको सिर्फ वही बताना है। तो पहला वाला जो आप क्लोज देख रहे हो, और से पहले वाला, ये और देख रहे हो ना, और इस और के बाद एक नया क्लोज है, इससे पहले एक पहला वाला क्लोज है। तो पहले वाले क्लोज में काम ये हुआ है कि भारत में लगभग तेरह लाख लोग जो है ना, तेरह लाख लोग अपनी जान गंवाते हैं, अपनी जान गंवाते हैं, पहला काम। और और के बाद दूसरा काम क्या हुआ है जी, और के बाद में दूसरा काम ये हुआ है जी, लाखों लोग जो है, लाखों लोग गरीबी की रेखा के नीचे चले जाते हैं, गरीबी की रेखा के नीचे चले जाते हैं। अब जिसने इतना पकड़ लिया ये सेंटेंस वो बना लेगा, थोड़ा बहुत ग्रामर का नॉलेज आपको होना चाहिए। अब सेंटेंस कैसे बनेगा, देखो तेरह लाख लोग अपनी जान गंवाते हैं, तो मैं लिख देता हूं थर्टीन, थर्टीन लाख पीपल। अब देखो जान गंवाने को क्या बोलते हैं, जान गंवाने को बोलते हैं मरना, तो आप यहां लिख सकते हैं डाई। जान गंवाते हैं हर साल, तो आप इसको प्रेजेंट सिंपल टेंस में लिखें थर्टीन लाख पीपल डाई। और डाई के लिए एक और अच्छा वर्ड है इंग्लिश में, लूज देयर लाइफ्स। अरे बात समझ में, ही लॉस्ट हिज लाइफ या ही डाइड, वो मर गया या वो गुजर गया। ये लूज देयर लाइफ का मतलब होता है हिंदी में गुजर जाना। अच्छे तरीके से मरने के लिए लूज योर लाइफ अपने फ्रेज को यूज करते हैं। तो जैसे मर्जी लिख लो आप, थर्टीन लाख पीपल डाई और लूज देयर लाइफ्स। और कहां पे होता है काम, ये काम होता है इन इंडिया, इन इंडिया, भारत में होता है ना, इन इंडिया। और कब होता है, एवरी ईयर, एवरी ईयर, हर साल होता है ना, तो एवरी ईयर। अब बाकी की चीज़ों को इसमें ऐड करो, सिर्फ और से पहले वाली चीज़ों पे नज़र डाल रहे हैं अपने, और के बाद में क्या आएगा वो बाद में देखेंगे, ठीक है। और को मैं थोड़ा सा रेड कर रहा हूं ताकि आपको पता लगे, ये और के बाद वाला तो बाद में देखना है, पहले इसी को देखो।
अब ये तेरह लाख लोग भारत में हर साल अपनी जान गंवाते हैं और ये क्यों गंवाते हैं? ये गंवाते हैं तंबाकू उत्पादों के सेवन से होने वाले इन बीमारियों की वजह से। तो इस पूरे मामले की वजह से गंवाते हैं। तो मैं लिखूँगा lose their lives, lose their lives because of, because of वजह से बताने के लिए आप बिकॉज ऑफ को यूज करते हैं ना, बिकॉज ऑफ। और बिकॉज ऑफ क्या है? बिकॉज ऑफ कैंसर, हृदय की बीमारियाँ, हृदय रोग, तो मतलब वो लिख दो heart disease, heart disease, heart disease, हृदय रोग मतलब हार्ट डिसीज, और अन्य रोग या दूसरे रोग, and other diseases, other diseases, disease का मतलब होता है बीमारी, है ना। तो इस तरह से आप इसको ऐड करेंगे। और ये सभी रोग कौन से हैं? तंबाकू उत्पादों के सेवन से होने वाले रोग हैं। तो मैं यहां लिख सकता हूं other diseases caused by, caused by the use of tobacco उत्पाद, उत्पाद, उत्पाद को इंग्लिश में बोलते हैं प्रोडक्ट्स। बस यही, यही काम होता है इंग्लिश में लिखने का, इसी तरीके से लिखा जाता है। अब इसको एक बार शांति से पढ़ो। ये डाई वाले को मैं लिख देता हूँ लूज देयर लाइफ्स। अब देखो ध्यान से पढ़ोगे तो पूरा सेंटेंस बनेगा। Thirteen lakh people lose their lives because of cancer, heart disease and other diseases which are caused by. यहाँ पे विच आर भी लिख सकते हो अगर इसको रिलेटिव क्लोज बनाना चाहो, और चाहो तो आप सीधे सीधे कोज्ड बाय लिख करके पास्ट पार्टिसिपल को यूज कर सकते हो। ये सब आपको बेसिक राइटिंग कोर्स में सिखाया गया है, कैसे आपको क्लोज बनाना है, कैसे आपको फ्रेज बनाना है, है ना। तो विच आर कोज्ड बाय या caused by the use of tobacco products in India every year. अब देखो ये इन इंडिया ने इसको शुरू में ले आओ। ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि अपने को ये जो मेन इंफॉर्मेशन है ना, ये कहाँ हो रहा है, ये अगर शुरू में ले आएँगे एडवर्बियल क्लोज को तो और अपने को साफ दिखेगा थोड़ा। जो चीज़ जहाँ पे हो रही है ना, अगर शुरू में ले आओगे तो थोड़ा सा आप उस जगह पे इंफेसिस डालते हो। और वैसे भी एडवर्बियल फ्रेज है, बीच में रखो चाहे शुरू में रखो चाहे लास्ट में रखो, ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। तो इस तरीके से लिखोगे और यहाँ तेरह लाख से पहले लिख दोगे लगभग, यानी कि ऑलमोस्ट, और ऑलमोस्ट के लिए एक और वर्ड यूज होता है नियरली, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सेंटेंस हो गया रेडी। अब ये और वाला है ना, और वाला, इसके बाद वाले को अपने बनाने की करते हैं कोशिश। तो और के लिए लिखूंगा एंड। अब बाद में क्या हुआ, लाखों लोग गरीबी की रेखा के नीचे चले जाते हैं। एंड लैक्स ऑफ पीपल, लाखों लोग मतलब लैक्स ऑफ पीपल, पीपल गरीबी की रेखा के नीचे चले जाते हैं। तो गो बिलो द गरीबी की रेखा, गरीबी की रेखा। अब गरीबी की रेखा को इंग्लिश में बोलते हैं पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी लाइन सुना होगा ना आपने। बिलो पॉवर्टी लाइन मतलब बीपीएल फैमिली होती है, तो below poverty line. Lakhs of people go below the, below the poverty line. अब क्यों जाते हैं ये? ये जाते हैं तंबाकू से होने वाली बीमारियों के इलाज की खर्च की वजह से। तो यहां लिख दूंगा बिकॉज ऑफ, बिकॉज ऑफ इलाज का खर्च, इलाज का खर्च। अब इलाज खर्च को क्या बोलते हैं? ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस। इलाज मतलब ट्रीटमेंट, खर्च मतलब खर्चा यानी एक्सपेंसेस, है ना। तो बिकॉज ऑफ ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस, और एक्सपेंसेस किसका है? तंबाकू से होने वाली बीमारियों का। तो यहां लिख दूंगा treatment expenses of diseases, diseases caused by tobacco.
तंबाकू से होने वाली मतलब समथिंग कॉज्ड बाय टोबैको, है ना। ये कॉज्ड नाम का एडजेक्टिव यूज कर लेना जब भी कोई चीज़ को बताना हो कि दूसरी चीज़ से हो रही है। This is caused by that, ये इस वजह से होता है, है ना। तो disease is caused by tobacco. अब मेरे ख्याल से आपका सेंटेंस हो गया रेडी। इस पूरे को जोड़ दो, इसको इसके साथ में, और इस एंड के ए को छोटा कर दो, ठीक है। ये सब प्रोसेस आपको दिमाग में करनी होती है, मैं आपको पार्ट बाय पार्ट बता रहा हूँ सिर्फ ताकि आप इसको समझ सको। ओवरऑल तो ये सेंटेंस आपको एक साथ ही बनाना है, दिमाग में प्रैक्टिस से बनने लगेगा। चलिए ये फर्स्ट सेंटेंस अपना हो गया। इसमें कुछ इंप्रूवमेंट मेरे ख्याल से ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस जो है ना, ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस यहाँ पे ऑफ की जगह लिख सकते हो एसोसिएटेड विद। ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस जो जुड़े हुए हैं तंबाकू की बीमारियों के, ठीक है। तो इस फ्रेज को यूज करना आप सीखो, ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस ऑफ डिसीजेस या treatment treatment expenses associated with diseases caused by tobacco. और साथ में ये जो गो बिलो लिखा है इसकी जगह आप लिख सकते हो फॉल बिलो। भाई लाइन के नीचे वो जानबूझ के तो जाते नहीं है, गिरते हैं वो तो अपनी मजबूरी की वजह से। तो जाने की जगह गिरना वाला वर्ड फॉल जो है ना बेटर वर्ड होगा, तो मैं गो की जगह fall below the poverty line लिख सकता हूँ। चलिए अब इसी तरीके से नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ बढ़ेंगे। इसको भी हमें करना है ट्रांसलेट, बिल्कुल ऐसे ही हिंदी टू इंग्लिश। एक बार आप पहले खुद से कोशिश करें, फिर मैं करवाने वाला हूँ। साथ ही ये क्लास हमारे पेड Writing skills के कोर्स का पार्ट है, जिसमें आपको बिल्कुल बेसिक से राइटिंग सिखाई जाती है, फिर इस तरीके से आपको एक्सरसाइजेस के जरिए प्रैक्टिस करवाई जाती है। पहले सारे आपको कॉन्सेप्ट करवाए जाएंगे राइटिंग के क्या होते हैं, ग्रामर के, उसके बाद आपको राइटिंग की प्रैक्टिस करवाई जाती है। इस कोर्स को आप जाकर के अवेल कर सकते हैं अपनी ऐप पे। आज इस पे कुछ डिस्काउंट चल रहे हैं, उसका फ़ायदा ले I can write नाम के इस कोड को यूज़ करके। ऐप का लिंक आपको मिलेगा कमेंट सेक्शन में। साथ ही ऐप पे आपको बैंकिंग और एसएससी के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, जिसमें बैंक एसएससी के सारे सिलेबस को, हर तरह के क्वेश्चंस को डिटेल में अप्रोच के साथ में आपको बताया जाता है कैसे सॉल्व करना है। जरूर से कोर्सेज का फ़ायदा लें, वक्त रहते एग्जाम से पंद्रह या बीस दिन पहले कोर्स लेकर के ज़्यादा बेनिफिट्स आपको नहीं मिलते हैं। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में रखा है, कोई क्वेरी हो तो ये व्हाट्सअप नंबर है, आप टीम से व्हाट्सअप के थ्रू बात कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस है, कह रहा है जी इसके बावजूद भारत में तंबाकू उद्योग इन उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए आक्रामक रणनीति अपना रहा है, और इसका असर यह हुआ कि भारत में गुटखा पर पाबंदी लगने के बावजूद कंपनियां बड़ी आसानी से एक साथ दो पाउच में पान मसाला और चबाने वाले तंबाकू उत्पाद बेच रही हैं। देखो काम वही करना है, बेसिक्स वही रहेंगे, बेसिक्स चेंज नहीं होंगे। बेसिक्स ये कहते हैं कि पहले बता दो इसमें हुआ क्या है और फिर उसके ऊपर अपना सेंटेंस कर दो बेस्ड। हुआ ये है कि तंबाकू के उद्योग की जो कंपनियां हैं या तंबाकू इंडस्ट्री जो है, उद्योग जो है, ये आक्रामक रणनीति अपना रहा है। बस यही तो काम हुआ है, और से पहले, और से पहले, और और के बाद क्या हुआ, तो पहले तो हुआ काम, असर ये हुआ, असर हुआ, इसका असर ये हुआ, और काम ये हुआ कि भारत में गुटखा की पाबंदी के बावजूद कंपनियां जो है ना, कंपनियां जो हैं दो दो चीज़ों को पान मसाला और तंबाकू के उत्पाद जो हैं बेच रही हैं, उत्पाद बेच रही हैं।
मिला के बेच रही है, जुला के बेच रही है, वो अलग बात है, बेच रही है। तो इस तरीके से आपको पकड़ना होता है सेंटेंस की स्ट्रक्चर को। अब पहले ऊपर वाले सेंटेंस को बनाऊंगा और से पहले का। तंबाकू उद्योग रणनीति अपना रहा है। तंबाकू उद्योग को बोलते हैं टोबैको इंडस्ट्री। रणनीति अपना रहा है, रणनीति को बोलते हैं स्ट्रेटेजी, अपनाने को बोलते हैं अडॉप्ट करना। तो इज अडॉप्टिंग, अडॉप्टिंग आक्रामक रणनीति, आक्रामक को बोलते हैं एग्रेसिव, एन एग्रेसिव स्ट्रेटजी। अब ये छोटे मोटे आपको वर्ड्स आने चाहिए, रणनीति मतलब स्ट्रेटजी, आक्रामक मतलब एग्रेसिव, है ना। तो tobacco industry is adopting an aggressive strategy. और ये टोबैको इंडस्ट्री कौन है? भारत की टोबैको इंडस्ट्री है। तो मैं लिख सकता हूं tobacco industry in India is adopting a aggressive and aggressive strategy. अब ये सबको हो रहा, कब हो रहा है? इसके बावजूद हो रहा है। बावजूद के लिए वर्ड है हमारे पास डिस्पाइट। तो मैं लिख सकता हूं डिस्पाइट, डिस्पाइट दिस। डिस्पाइट की जगह पे आप इन स्पाइट ऑफ भी लिख सकते हो, आप इन स्पाइट ऑफ भी लिख सकते हो। जो आप सीखते हो ना ग्रामर, वही तो अप्लाई करनी है। या तो लिख दो इन स्पाइट ऑफ दिस, या लिख दो despite this. Tobacco industry in India is adopting an aggressive strategy. अब देखो ये क्यों कर रही है? ये कर रही है उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए, इन उत्पादों की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए। तो यहाँ पे इस काम को के लिए के लिए मतलब बताना है, के लिए के लिए हम यूज करते हैं इन्फिनेटिव को। इन्फिनेटिव होता है टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म, ठीक है, बेस फॉर्म। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ टू बढ़ावा देने को बोलते हैं प्रमोट करना, तो टू प्रमोट द सेल्स यानी बिक्री, द सेल्स, और सेल्स किसकी? इन प्रोडक्ट्स की, ऑफ दीज प्रोडक्ट्स। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैनर में मैंने सेंटेंस आपके सामने बना दिया। Despite this, in spite of this, tobacco industry in India is adopting an aggressive strategy to promote the sales of these products. अब देखो ये वाला ऊपर वाला हो गया पूरा, अब इसके बाद और आ गया, और को मैं लिख दूंगा एंड। अब दूसरा वाला सेंटेंस बना दो। इसका असर यह हुआ कि, इसका असर यह हुआ कि, अब इसको इंग्लिश में कैसे लिखे? देखो इसका असर यह हुआ, यहां लिख देता हूं एक्स्ट्रा राइटिंग टिप के तौर पे, इसका असर, इसका असर यह हुआ कि, इस फ्रेज को इंग्लिश में बोलते हैं एज अ कॉन्सिक्वेंस, और या फिर इसके लिए एक एडवर्ब यूज होती है कॉन्सिक्वेंटली। आप देखते हो ना एडिटोरियल्स में ये एडवर्ब कॉन्सिक्वेंटली या as a consequence, adverbial phrase या एडवर्बियल वर्ड के तौर पे। तो अगर आपको यूज करना हो जब भी इसका असर ये हुआ तो इस फ्रेज को यूज करें, तो एज ए कॉन्सिक्वेंस या कॉन्सिक्वेंटली। तो मैं यहाँ भी वही करता हूँ, मैं लिख देता हूँ एज अ कॉन्सिक्वेंस, वही इसका कॉन्सिक्वेंस ही है, इसका नतीजा ही है, असर ही है। तो एज ए कॉन्सिक्वेंस तंबाकू कंपनियां तंबाकू उत्पाद बेच रही हैं, तो tobacco companies, tobacco companies are selling tobacco products. इतना ही बनाना है। अब देखो कैसे बेच रही हैं, एक साथ दो पाउच में पान मसाला और चबाने वाले तंबाकू को बेच रही हैं। तो मैं लिखता हूं are selling tobacco products in two pouches of pan masala and चबाने वाला तंबाकू, च्यूइंग, च्यूइंग टोबैको। चबाने वाला मतलब च्यूइंग या च्यूएबल, च्यूएबल भी बोल सकते हैं, च्यूइंग भी बोल सकते हैं, च्यूएबल भी बोल सकते हैं।
together, together. बस सेंटेंस रेडी हो गया। As a consequence tobacco companies are selling tobacco products in two pouches of pan masala and chewing या च्यूएबल टोबैको टुगेदर। और ये सारा काम कैसा हो रहा है? बड़ी आसानी से। तो मैं लिख सकता हूं विद ईज, आसानी मतलब ईज और विद मतलब से, है ना, बड़ी आसानी है तो with great ease, with great ease. अब इस पूरे को जोड़ दो, सेंटेंस रेडी। इस सेंटेंस में चीज़ों को इंप्रूव किया जा सकता है नो डाउट, लेकिन मोटा मोटा सेंटेंस आपके सामने बन चुका है। हाँ, इसमें एक चीज़ हमने यहाँ पे छोड़ दी है, भारत में गुटखा कर, गुटखा पर पाबंदी लगने के बावजूद। तो इसको ऐसा लिखेंगे, यहीं पे जोड़ देता हूँ और के बाद में एज अ कॉन्सिक्वेंस, बावजूद, यानी कि अब देखो ऊपर इंस्पाइट यूज़ किया या डिस्पाइट यूज़ किया है तो नीचे इंस्पाइट को यूज़ कर लो, या लिख दो in spite, in spite of a ban on gutkha, gutkha in, in India. तो इसका मतलब क्या हो गया, बावजूद एक बैन के गुटखा पे, गुटखा पे भारत के अंदर। ऊपर डिस्पाइट यूज कर लो, नीचे इंस्पाइट ऑफ यूज कर लो। इससे क्या होगा, दोनों अलग अलग वर्ड्स भी यूज हो जाएंगे, बार बार एक वर्ड का रिपीटेशन भी नहीं होगा। तो मोटा मोटा सेंटेंस आपके सामने रेडी हो चुका है। अब इसमें जो वर्ड्स आ रहे हैं ना अजीब अजीब, जैसे गुटखा आ रहा है, इंग्लिश का वर्ड नहीं है, तो इसको आप इस तरीके से सिंगल इन्वर्टेड कोमा में बंद कर दो, है ना। जैसे यहाँ पे च्यूएबल टबैको आ रहा है तो यहाँ पे च्यूएबल टबैको को इन्वर्ट, इन्वर्टेड कोमा में बंद कर दो। इससे आप ये बताते हो कि आप कुछ खास वर्ड की बात कर रहे हो, हिंदी का इंग्लिश में लिख रहे हो। पान मसाला है, इसको भी इस तरीके से इसमें बंद कर दो। चलो ये सेंटेंस रेडी है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। शुरू में गलतियां होंगी बनाने, बनाने के वक्त, आपको लगेगा कि मैंने क्या बना दिया, अजीब सा बना दिया, लेकिन जब आपको सारा सिस्टम पता होता है ना, कोर्स पूरा कर लेते हो, कहीं से भी करो, मेरे कोर्स की बात नहीं है, कहीं से भी कुछ भी पूरा करते हो आप, एक बार पूरा सिस्टम सीख लेते हो, फिर आप अपनी गलतियों को खुद से भी आइडेंटिफाई कर सकते हो कि यार यहाँ देखो एंड नहीं लगाया मैंने, ये च्यूएबल टबैको में च्यूएबल बाद में लगा दिया, पहले आना चाहिए था, रूल एडजेक्टिव का ये बोलता है कि पहले आएगा। तो खुद की गलतियों को धीरे धीरे एनालाइज करते हो और आप अपनी ही राइटिंग को इंप्रूव करते हो। तरीका यही है, थोड़ी मेहनत इसमें लगती है। चलो और आगे बढ़ते हैं। प्रमोट की जगह पे यहाँ पे एनकरेज भी लिख सकते थे, एनकरेज भी लिख सकते थे। आ जाओ नेक्स्ट वर्ड पे, नेक्स्ट सेंटेंस पे। इस तरह की रणनीति का मकसद तंबाकू उत्पादों की बिक्री के लिए आवश्यक नियमों और प्रक्रियाओं को दरकिनार करते हुए चालाकी से युवाओं को आकर्षित करना है। ठीक है, है लिख दो यहाँ पे, करना है। कैसे बनाएंगे भाई इंग्लिश में, वही काम करना है भाई। इसका मकसद ऐसा है, इसका मकसद ऐसा है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ रणनीति का मकसद, रणनीति का मकसद आकर्षित करना है, है ना, या जो भी करना है, इसी से पूरा सेंटेंस बन जाएगा। अब देखो कैसे बनाना है। एक तरीका तो ये है, मैं लिख सकता हूं मकसद ऑफ the रणनीति, रणनीति इज, है ना, ऐसा करके लिख सकता हूं। तो इसको बोल दूंगा इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव, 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 और यहां लिख सकता हूं स्ट्रेटेजी, strategy. Objective के आगे द लगा दो क्योंकि ऑफ आ चुका है बीच में। आ, जो लोग बेसिक्स जानते हैं वो जानते होंगे कि ऑफ से दो नाउन जुड़ जाएं तो पहले वाले नाउन के आगे द लगा दो या कोई भी दूसरा डिटर्मिनर होना चाहिए। तो the objective of the strategy या इस तरह की स्ट्रेटजी, तो of such, such, such a strategy, such a strategy is, अब वो क्या है, ये है युवाओं को आकर्षित करना, इज टू अट्रैक्ट द युवा। अब युवा को क्या बोलते हैं, यूथ, अट्रैक्ट द यूथ। और ये सारा काम कैसे करना है, ये सारा काम करना है उत्पादों की बिक्री पे लगे आवश्यक नियमों और प्रक्रियाओं को दरकिनार करते हुए। देखो ये सारा काम इस काम को करते हुए होगा, मतलब प्रेजेंट पार्टिसिपल की जरूरत यहाँ पे पड़ रही है। खाना खाते हुए मैं टीवी देख रहा था, किताब पढ़ते हुए मैं गाना सुन रहा था, दरकिनार करते हुए इनको आकर्षित करना है। तो इस काम को पीपीएसए से बताओ, दरकिनार करने को बोलते हैं डिसरिगार्ड करना। तो यहाँ पे लिख दो डिसरिगार्डिंग। पीपीएसए क्या होता है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म। डिसरिगार्ड किसको करना है, आवश्यक नियमों और प्रक्रियाओं को। तो disregarding the necessary rules and procedures. प्रक्रिया मतलब प्रोसीजर, रूल्स मतलब समझ गए ना, नियम। और ये किसके लिए है, ये है बिक्री के लिए आवश्यक। आवश्यक यानी रिक्वायर्ड फॉर द बिक्री यानी कि सेल्स, और किसकी, टबैको प्रोडक्ट्स की, ऑफ टबैको, टबैको प्रोडक्ट्स। इस तरीके से दिमाग काम करना चाहिए। The objective of such a strategy is to attract the youth disregarding the necessary rules and procedures required for the sales of tobacco products, right. चलो, तो एक तरीके से तो ये सीधे सीधे लिखा जा सकता है। अब मैं बताता हूँ एक आपको एडवांस वाला तरीका, अ, उससे थोड़ा सेंटेंस आपका और ज़्यादा आर्टिस्टिक लगेगा। अब वो तरीका क्या होता है, एक फ्रेज को यूज़ करके इज एम्ड एट, मैं अभी यूज़ करके दिखाऊंगा। अब ये सेंटेंस मैं बिल्कुल कॉपी कर रहा हूँ और नया वाला सेंटेंस आपके सामने ऑल्टरनेटिव फॉर्म में बना रहा हूँ। Such a strategy, such a strategy, strategy is aimed at attracting the youth disregarding the necessary rules, वो वैसा का वैसा रहेगा। तो ऊपर मैंने क्या लिखा, the objective of such a strategy is to attract the youth, ऐसा लिख दिया। और नीचे मैंने क्या लिखा, such a strategy, such a strategy is aimed at attracting the youth. ये इज एम्ड एट है ना, ये बहुत ही अच्छा फ्रेज है, बहुत अच्छे अच्छे राइटर्स इसको यूज करते हैं। इसका मतलब होता है किस चीज़ का क्या ऑब्जेक्टिव है। आप बोल रहे हो कि मेरी तैयारी का ऑब्जेक्टिव है नौकरी पाना, तो my preparation is aimed at gaining a job या गेटिंग अ जॉब, या फिर यूं बोल दो the objective of my preparation is to get a job. अरे बात समझ में, दो ही तरीकों से लिखा जा सकता है, पर ये सेकंड वाला थोड़ा सा प्रभावी लगता है, थोड़ा इफेक्टिव लगता है। तो is aimed at, was aimed at, has been aimed at, were aimed at, जो भी सब्जेक्ट हो और जो भी टेंस हो उसके हिसाब से एम्ड एट को यूज करके लिखना सीखो। चलिए सेशन को यहीं पे रैप अप करेंगे। दो सेंटेंसेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, इनको इंग्लिश में लिखने की करनी है कोशिश। जो आपने सीखा है ना उसी को अप्लाई करना है। ये पहला सेंटेंस है, कोशिश नहीं करोगे तो कभी नहीं सीख पाओगे। मैं इसका हिंदी से इंग्लिश डाल दूंगा कमेंट्स में, मेरे वाले से मैच कर लेना, पहले खुद का बनाओ। और ये आपको मैं दिखा रहा हूं दूसरा सेंटेंस।
सब लोग कोशिश करेंगे, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मिलेगा आपको। मेरे वाले से कितना मैच कर रहा है खुद ही आपको पता लग जाएगा। एक बार आप अपना पोस्ट करो, फिर मेरा वाला चेक करना। जो लोग कोर्स का पार्ट है, रात की डिटेल वाली वीडियो में दोनों सेंटेंसेज आपको डिटेल में मिलेंगे, इंग्लिश में मैं लिख करके दिखाऊंगा। स्टूडेंट्स जो कोर्स का पार्ट है, रात वाली वीडियो में जाके चेक कर लेना, है ना। अच्छा, राइटिंग के लिए लिखना ज़रूरी है, रोज़ नहीं लिखोगे तो राइटिंग नहीं सीख पाओगे, कोई भी कोर्स आपका फ़ायदा नहीं करवा सकता। फिर भी अगर आपको गाइडेंस चाहिए, आप लिखने का चाहते हो कि मैं सीखूं UPSC के लिए या किसी भी एग्जाम के लिए, कोर्स अवेलेबल है, मेहनत करना आपका काम है। ऐप को डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट में लिंक रखा है, जाके कोर्स को चेकआउट करो। कुछ एक दो वीडियो मैंने डेमो भी डाल रखी है। मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। एक लाइक और एक शेयर जरूर से दें सेशन को। Until then, signing out.